अगर आपके गुगल प्ले बीटा में इसा टू इंस्टोल एंड प्लेड इस गेम प्लिस टर्ण ओन अडिशनल सेटिंग इसा आता है तो आपको क्या करना है उसका सुलीशन में आपको बताता हूं इतना होने के बाद आपको थोड़े देर वेट करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ी देर में ओटोमेटिकली हो जाएगा अगर आपको फीर भी नहीं होता है पांस से साथ मिनिट के बाद भी तो आपको यहां पर यहां पर यलो एलो कलर में जो लिखा हुआ आता है तो उस पर पर क्लिक करोगे तो आपको फीर से continue वाला option देख जाएगा अगर इस तरीके से भी आपको नहीं होता है तो एक तरीका में आपको बोल कर सुना देता हूं वह है आपको जाना है आपको विंडो की सर्च बार में और वहाँ पर आपको लिखना है विंडो फीचर टर्न ओन और इस तक आपको Hyper-V वाला आ जाएगा तो आपको Hyper-V वाले को ओफ कर देना है Hyper-V Virtualization Machine Platform और वहाँ पर कुछ 5-7 function रहेंगे तो आपको उनको 5-7 function को ओफ कर देना है तो आप जैसे ही उस पर continue क्लिक कर दोगे तो उसके बाद आपका solution automatically हो जागा इसके लिए बस आपको एक बार PC PC restart करना पड़ेगा थोड़े देर बाद वह अपने आप आपको एक notification बज़ेंगे कि अब आपका PC restart करो फिर आपका problem soli हो जाएगा मैंने बीना वीडियो में कोई भी टाइम पस किया आपको diet solution बदा दिया इसलिए मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना आपको आपको खयर धुक